नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज की वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत कुछ क्लियर होने वाला है। माइंड में जो इतने दिनों से कंफ्यूजन चल रहा था वो आज हम आपका बड़ी आसानी से क्लियर कर देंगे। देखिए अगले तीन दिनों में ईश्वर आपकी कौन सी इच्छा पूरी करने वाले हैं जो आपने अपने दिल ही दिल में छुपाए रखी है, तो जल्दी से देखो, उस इच्छा को ध्यान में रखते हुए, उस इच्छा को सोचते हुए, उसका स्मरण करते हुए, उसे याद करते हुए स्क्रीन पर तीन तोहफे दिखाई दे रहे हैं, तीन गिफ्ट बॉक्स आपको दिखाई दे रहे हैं। इन तीनों में से कोई एक बॉक्स आप चूज कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप ईश्वर से प्रे करिए कि जो भी आप हमें संकेत देना चाहते हैं अगले तीन दिनों के लिए, जो गाइडेंस आप देना चाहते हैं वो इस वीडियो के माध्यम से हमें सही और पॉजिटिव दे। और हमारी भी कोशिश रहेगी कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक पॉजिटिव एनर्जी दे सकें, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत कुछ पा सके, उन्नति कर सके और हर एक नेगेटिविटी से आप दूर रहें, हर उस नेगेटिव इंसान से दूर रहे जो आपको हर वक्त पीछे करने की कोशिश करता रहता है। तो चलिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जल्दी कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपने माइंड के डाउट्स और राधे राधे लिखना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो की शुरुआत करेंगे। एक बॉक्स आपने चूज कर ही लिया होगा। फर्स्ट नंबर का बॉक्स जिस किसी ने भी चूज करा है, देख लेते हैं कि ईश्वर ने अगले तीन दिनों में आपके लिए क्या लिखा है और आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है। सबसे पहले तो देखिए, कोई काम बिना रुकावट के पूरा होने से आप खुद को मानसिक रूप से बहुत ही मजबूत फील करेंगे। पूरी ताकत के साथ आप अगले तीन दिनों में मेहनत करेंगे। साथ ही धार्मिक स्थलों पर जाने का प्रोग्राम भी आपका बनेगा। कुछ चुनौतियां आपके सामने आएगी जो आपकी सूझबूझ और सावधानी से पार भी आप कर लेंगे, उससे उबर भी आप जाएंगे। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ संपर्क में रहना आपके लिए मानहानि का कारण बनेगा। कहीं ना कहीं आपकी इमेज पर बात आ सकती है नेगेटिव लोगों के साथ रहने से। कोई भी निर्णय जल्दबाजी की बजाय सोच समझ कर लें, इस बात का ध्यान रखें। किसी भी कार्य को पूरी ऊर्जा और मेहनत से करें, आपको उचित परिणाम मिलेंगे। जमीन जायदाद और निवेश जैसी गतिविधियों में आप बिजी रहेंगे। इसी के साथ कोई बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है अगले तीन दिनों में। हो सकता है कोई जॉब का ऑफर लेटर हो या आपका विवाह तय होने वाला हो, घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम होने वाला हो, किसी की शादी बहुत दिनों से अटकी हुई हो, कहीं विवाह नहीं हो रहा हो पा रहा हो तो अचानक से उनके लिए कोई अच्छा रिश्ता आ सकता है। लेकिन मन में कुछ नकारात्मक विचार उपजेंगे। कुछ समय प्रकृति के साथ वो मेडिटेशन में व्यतीत करना आपको सुकून देगा।
अगले तीन दिनों में दोस्तों आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि अपने करियर की तरफ आपको ध्यान देना है। सही समय है सही निर्णय लेने का। अगर अभी आपने मौज मस्ती में, पार्टी में, घूमने फिरने में टाइम बर्बाद कर दिया तो ये समय फिर लौटकर नहीं आएगा और पछतावे के अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि व्यवसायिक गतिविधियों में सुधार भी होने वाला है। अगले तीन दिनों में आपकी दिल की कोई इच्छा जिसे चूज़ करके आपने ये नंबर चूज़ करा है पिल नंबर वन, तो वो इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। बस पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ उस भगवान पर विश्वास रखें, उस शक्ति पर विश्वास रखें जिसे आप मानते हैं। देखिए, इस दुनिया में मेरे साथ तो अधिकतर ये चीज़ें होती हैं, आपके साथ हो या नहीं हो, मेरे मन में अगर कोई शंका चल रही है, कोई डाउट चल रहा है, बहुत दिनों से मैं कुछ सोच रही हूँ, काफ़ी टाइम से सोच रही हूँ कि कैसे होगा, क्या होगा, मैं कर पाऊँगी या नहीं कर, कोई भी फॉर एग्जांपल कोई भी चीज़ अगर मैं सोच रही हूँ तो मुझे तुरंत उसका रिज़ल्ट मिल जाता है, तुरंत उसका जवाब मिल जाता है, किसी ना किसी थ्रू मिल ही जाता है। मतलब वो शक्ति जिस पर मैं भरोसा करती हूँ, वो भगवान जिन पर मैं भरोसा करती हूँ, वो हर बार मेरे साथ खड़े रहते हैं, हर वक्त मेरे साथ खड़े रहते हैं और हर बार मुझे मेरे सवालों के जवाब किसी ना किसी माध्यम से वो देते रहते हैं। बस इसी तरीके से आपको अपना कनेक्शन मजबूत रखना है। कनेक्शन मजबूत रखने के साथ ही आपको अपनी सोच भी पॉजिटिव रखनी है। कभी भी किसी दूसरे को ब्लेम करना, किसी दूसरे को गलत बोलना या किसी को भी बेवजह कुछ भी कमेंट्स करना, कुछ भी बोलना, अगर देखिए आपको सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, अगर आप पर कोई वीडियो फिट नहीं हो रही है या कुछ ब्लॉग है जो आपको लग रहा है कि सही नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, तो ठीक है, नहीं अच्छा लग रहा है उसे छोड़ दीजिए, मत देखिए दोबारा, उस वीडियो को हाथ ही मत लगाइए, उस चैनल को सब्सक्राइब ही मत करिए, उस जगह जाइए ही मत जो आपको पसंद नहीं आ रहा है। लेकिन किसी को गलत कमेंट्स करना, किसी के लिए गलत सोचना, ये आपकी नेगेटिव थिंकिंग के बारे में बताता है। तो कभी भी किसी के लिए नेगेटिव ना सोचें, सभी के लिए अच्छा सोचें, आपके साथ भी अच्छा होगा। लेकिन अगर आप नेगेटिव रहेंगे तो आपके साथ कभी अच्छा नहीं होना है दोस्तों। हमेशा जीवन में जो चीज़ें आपको दिक्कत दे रही है, जिन चीज़ों से आपको प्रॉब्लम हो रही है या वो आपको लग रहा है कि ये चीज़ मेरे लायक नहीं है या ये मेरे बस की नहीं है, तो उसे वहीं छोड़ दीजिए, उसे वहीं ख़त्म कर दीजिए। उसको लेकर चिंता तनाव रखना, उसको कोसना, उसके बारे में कमेंट्स करना, ये आदत आपकी बहुत गलत है और ये एक दिन आपको कहीं ना कहीं दिक्कत देगी। सेकंड नंबर के बॉक्स की बात करें, जिस किसी ने भी सेकंड नंबर का बॉक्स चूज़ करा है तो देख लेते हैं अगले तीन दिनों में Tarot कार्ड आपके लिए क्या कह रहे हैं। मानसिक रूप से आप खुद को मजबूत महसूस करेंगे, अपने व्यक्तित्व को निखारने के प्रति आपका विशेष ध्यान होगा। महत्वपूर्ण व्यक्ति से मिलने की बाद आपको फायदेमंद योजनाएं भी मिलेगी। ससुराल पक्ष से संबंध मजबूत होंगे। घर तथा वाहन खरीदने की योजनाएं बन रही है। जी हाँ दोस्तों, पिल नंबर टू, अगर घर तथा कोई वाहन खरीदने की योजना आप बना रहे हैं तो वो योजना आपकी सक्सेस होने वाली है, ये इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। अगले तीन दिनों में आपको रास्ता मिल जाएगा या फिर डील फाइनल हो जाएगी, लेकिन या तो घर या फिर वाहन, ये दोनों में से कोई एक चीज़ आपके अगले तीन दिनों में फाइनल होने वाली है। अगर यही आपकी इच्छा और इस इच्छा को लेकर अगर आपने पिल नंबर टू सिलेक्ट करा है तो ज़रूर आपकी ये इच्छा पूरी होगी। लेकिन इसके अलावा अगर आपने कहीं जॉब को लेकर या कोई और कारण से कोई और इच्छा आपके मन में है और उसे लेकर अगर आपने पिल टू चूज़ करा है तो टेंशन ना लें, वो इच्छा भी बहुत जल्द आपकी पूरी होगी। लेकिन उस इच्छा के प्रति आपको अपने आप को पॉजिटिव बनाना है। वो इच्छा आपके लिए, दूसरों के लिए, सभी के लिए हितकारी हो, किसी का बुरा उससे ना हो, उस इच्छा से मतलब किसी का नुकसान ना हो अगर वो आपकी इच्छा पूरी हो रही है। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि जब भी आप कोई इच्छा ईश्वर से कुछ भी मांग रहे हैं तो उसमें हमेशा आपका भला ना सोचे, दूसरों का भी भला हो, क्योंकि आपसे पूरा परिवार जुड़ा हुआ है। अगर आपकी कोई इच्छा है तो वो आपके परिवार से भी जुड़ी हुई होनी चाहिए और उसमें आपके परिवार का भी भला होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी से शादी करना चाहते हैं लेकिन आपके परिवार के लोग उस समय ऐतराज़ है उनको उस रिश्ते से, कहीं ना कहीं उन्हें वो पसंद नहीं है, तो उस रिश्ते के लिए आप गलत कदम आपको नहीं उठाना, अपने परिवार के खिलाफ आपको नहीं जाना है। आपको सिर्फ और सिर्फ उस शक्ति पर भरोसा रखना, उनसे कनेक्टिविटी बनाकर रखनी है। ठीक है, अभी आप पूरी तरह से पागल हैं उस व्यक्ति के लिए, आपको समझ में नहीं आ रहा, आपका दिमाग दिल कुछ काम नहीं कर रहा है, शक्ति पर भरोसा रखें, उस भगवान पर भरोसा रखें जिसे आप दिल से मानते हैं, जिसे भी मानते हैं दिल से माने, दिल से विश्वास करें, उन्हें अपनी बातें बताएं, उन्हें अपने मन की बातें बताएं, जाकर मन में ही बोल दे उनके मंदिर में जाकर, वो समझ जाएंगे और वो ज़रूर आपको इन तीन दिनों में रास्ता दिखा देंगे कि आगे क्या करना। आपके माइंड के सारे कंफ्यूजन वो क्लियर कर देंगे, बस आप एक बार जाके तो देखिए। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ ज़रूर करिएगा, साथ ही पॉजिटिव बने रहिएगा, पॉजिटिव सोचिएगा, सभी के लिए अच्छा सोचिए, सभी के लिए अच्छा करें और अपनी इच्छाओं को कंट्रोल में रखें। चलिए अब बात कर लेते हैं थर्ड नंबर की। थर्ड नंबर का जिस किसी ने भी चूज़ करा है पिल, उनके लिए क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड। दिनचर्या में किया गया परिवर्तन आपके लिए लाभदायक रहेगा। किसी काम में आपको सफलता मिलने वाली है जिससे आप अपनी थकान भूल जाएंगे और उत्साह आपका बढ़ने, बढ़ने वाला है। समय अनुसार फैसला लें, जल्दबाजी और आवेश की वजह से आपके संबंधों में रुकावटें आएगी। करियर और व्यक्तिगत कार्यों में अपने अहम को आड़े ना आने दे, अन्यथा बनता हुआ काम बिगड़ेगा। व्यवसाय में नए काम की शुरुआत करने के लिए समय बड़ा शुभ है। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी जो आपके व्यवसाय के लिए सहायक साबित होगी। आमदनी बढ़ने वाली है, परिवार का माहौल मधुर रहेगा, मेहमान नवाजी का मौका मिलने वाला है। भाग्य पूरी तरह से आपके पक्ष में है, लाभ के नए नए मार्ग बनने वाले हैं। लंबे समय से चली आ रही कोई चिंता आपकी समाप्त होगी, मानसिक शांति आपको मिलेगी। अगले तीन दिन में कोई निर्णय आप लेने वाले हैं, कोई फैसला आप लेने वाले हैं जो आगे जाकर आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा, बहुत ही सक्सेस रहेगा ये निर्णय आपके लिए। देखिए, अगले तीन दिन दोस्तों आपको समझना है कि कोई सपना आपका साकार होने वाला है, कोई इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। जिस इच्छा को चूज़ करके आपने इस पिल को चूज़ करा है, जिस इच्छा को अपने मन में रखते हुए वो इच्छा, वो सपना आपका साकार होने वाला है। समय बहुत महत्वपूर्ण है, इस समय का सदुपयोग करना है। अगले तीन दिन नया मकान या प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं तो वो फैसला भी आपका उचित है। नया मकान भी आपका हो सकता है, वो प्रॉपर्टी भी आपकी संभव है कि आप ले पाएंगे। अत्यधिक कार्यभार आपको शारीरिक और मानसिक रूप से थका सकता है, इसलिए अपनी मेहनत के अनुसार ही कार्य करें। इस समय लाभदायक ग्रह स्थिति बनी हुई है, खासतौर पर स्त्रियों के लिए। कुछ समय से संबंधों में खटास आ रही है जो आपके प्रयासों से दूर होगी। आपकी पॉजिटिव सोच, आपके भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपका जो स्वाभाविक जो नेचर है ये आपके लिए उत्तम परिस्थितियों का निर्माण करेगा और घर में कोई धार्मिक आयोजन भी होगा। देखिए, आपकी सोच बहुत अच्छी है, Tarot कार्ड बता रहे हैं आप बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, आप कर्मों पर विश्वास रखते हैं, भाग्य पर विश्वास नहीं रखते हैं। आप अच्छे कर्म करने पर, अच्छी सोच रखने पर विश्वास रखते हैं। साथ ही आप धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान हैं, आप हर बार धार्मिक आयोजन में हिस्सा लेते हैं, धर्म के प्रति आप कभी भी चुकते नहीं हैं, हमेशा आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी आपका मनमौजी स्वभाव दूसरों के लिए परेशानी का कारण बनता है। घर में भी पारिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर हमेशा गलतफहमियां रहती हैं। रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में गलतफहमी बढ़ती ही रहती है। लोग आपको कभी समझ ही नहीं पाते, हमेशा आपको गलत ही समझते रहते हैं। कोई आपको तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि यार मैं इस दुनिया में क्या अकेला या अकेली रह गई हूँ, मुझे कोई समझने वाला है या नहीं है। हमेशा जो देखो वो गलत समझता है, जो देखो वो ज्ञान देकर चला जाता है, कोई समझने को ही तैयार नहीं है कि हमने ऐसा करा तो क्यों करा। ये हमेशा आपके दिमाग में चलता रहता है। इसी के साथ देखिए, पिछले कुछ समय से कुछ रुकावटें थी, वो अब दूर होगी। करियर के प्रति लापरवाही आपको नुकसान देगी, इसलिए सचेत रहे। अपने नज़दीकी मित्र से आप धोखा या ठगी, जी हाँ, आपको मिल सकती है। तो क्लोज फ्रेंड या क्लोज रिलेटिव को कहीं भी पैसा देने से या उन पर विश्वास करने से थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। साझेदारी कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत सोच समझ कर, किसी को पैसा उधार दे रहे हैं, कहीं फंसा हुआ है पैसा तो वहाँ पर भी ज़्यादा बोले नहीं, ईश्वर पर भरोसा रखें। अगर आपकी किस्मत में होगा तो पैसा आ जाएगा। उधार देने से पहली बात तो बचें, और अगर दे दिया है तो ज़्यादा चिल्ला चोट करना नहीं है, बहस नहीं करनी, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। आ जाइए, आपकी किस्मत में होगा व्यक्ति खुद आकर दे जाएगा, वरना ज़्यादा ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी आपको कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।